मैंने मुकदमा इसलिए दर्ज कराया क्योंकि मैंने उससे चंदे के नाम पर, बच्चों की फीस के नाम पर हम लोगों ने उसकी इमदाद की थी मदरसे की, और मेरे कुछ लोगों ने भी रसीद कटवाई थी। जैसे ही मैंने मुकदमा दर्ज कराया तब मैंने पता चला कि ये तो बिल्कुल 420 आदमी है और मेरे से पैसा जो ले गया, जो मुझे ठगा, मैं अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा। और मैं माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी से ही अपील करूँगा कि ऐसे लोगों को जो सर्च अभियान चलाया था, ऐसे लोगों को उनमें सम्मिलित कर लिया जाए, इसकी जांच की जाए, कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ से ये पैसा लाता है। भाई बाबा जी का शासन है उत्तर प्रदेश में, माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी का शासन है। और मैं जो हिम्मत कर पाया हूँ उसके खिलाफ मुकदमा कराने की, वो सिर्फ इसलिए कर पाया हूँ क्योंकि बाबा जी का शासन उत्तर प्रदेश में, वो बहुत ताकतवर आदमी है। और मैं तो आपको धन्यवाद इसलिए दूंगा क्योंकि आपकी टीम ने भी की।
नमस्कार, स्वागत है आपका Headlines India पर। मैं हूं Naveen Chauhan. पिछले दिनों दिल्ली के एक मदरसे में किस तरीके से पत्रकारों की टीम को बंधक बना लिया गया था, पूरी दुनिया ने देखा, पूरे देश में हलचल पैदा हुई कि आखिर कैसे जब एक पत्रकार एक मदरसे पर जाता है, जहां पर उसकी जांच करने के लिए पहुंचता है, तो उसको कई घंटों तक बंधक बना लिया जाता है, मार पिटाई होती है, बाल बाल किसी तरह से वो बचते हैं। उसके बाद खुद हमने वो स्टोरी आपको दिखाई थी, आपके सामने एक एक सच रखा। लेकिन अब जो Tufail Khan, जो मदरसे का संचालक अपने आप को बचाने के लिए लगातार कोशिशों में था, उसके खिलाफ उत्तर प्रदेश में यानी योगी की पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, वो भी संगीन धाराओं में। और आखिरकार कैसे, क्या एक बड़ी कार्रवाई अब होगी? क्या उत्तर प्रदेश पुलिस दिल्ली में Tufail Khan पर कार्रवाई करेगी? और ये मुकदमा दर्ज कराया है मुबारिक हसन ने, उन्हीं से बातचीत करते हैं। मुबारिक, किस तरीके से हुआ, आपने ये क्यों मुकदमा दर्ज कराया, किन धाराओं में हुआ और कैसे इसकी शुरुआत हुई, जरा बताइए। क्योंकि वो Tufail Khan है, बहुत ताकतवर इंसान बताया जाता है कि उसके खिलाफ अगर कोई भी बोला तो उसका मुंह बंद करवा देता है वो। आप आखिरकार ऐसा कदम क्यों उठा रहे हैं, आपने कोशिश क्यों की?
सबसे पहले तो मैं धन्यवाद दूंगा Headlines India की टीम को। वो <clears throat> Headlines India की टीम को धन्यवाद मैं इसलिए दूंगा क्योंकि तभी हमने पता चला, तब इस पत्रकार को वहाँ बंधक बनाया, इनके साथ मार पिटाई करी। क्योंकि एक अभियान चलाया था माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी ने कि एक सर्च अभियान हो मदरसों के ऊपर। कुछ लोग मदरसों के नाम पर अवैध उगाही कर रहे हैं या गलत तरीके से मदरसों को चला रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी की ऐसी मंशा थी कि जो सही मदरसे हैं उनमें किस चीज़ की आवश्यकता है, फर्नीचर की, किस चीज़ की, जो भी आवश्यकता हो उसको पूरी करने की माननीय मुख्यमंत्री जी की ऐसी मंशा थी। लेकिन उसके खिलाफ एक बड़ा षड्यंत्र अदर्स पार्टियों ने चलाया है कि ये तो मदरसों के खिलाफ एक गलत अभियान है, मदरसों के ऊपर एक बुलडोजर चलाया जाएगा, इस तरह इस तरह का अभियान चलाया। तो इस सर्च अभियान में ही Headlines India की टीम ने शायद कहीं से पता चला कि दिल्ली में भी कोई एक इस तरह का मदरसा है जो गलत तरीके से चलाया जा रहा है। तो Headlines India की टीम वहाँ पहुँची। पहुँचने के बाद में जब उसकी स्टोरी कवर करने लगा तो हमने उस पत्रकार, जो भी आप ही के चैनल का वो पत्रकार थे कोई, तो जिस तरीके से उसने उसको पकड़ के खींचा, अंदर मार पिटाई करी, गेट बंद किया और ऊपर से उनको वीडियो डिलीट कराने तक की धमकी दी कि वीडियो डिलीट करो अभी। अगर वो आदमी सही था, अपनी जगह सही था, तो क्या ज़रूरत पड़ रही थी उसने वीडियो डिलीट कराने की? क्यों वो डरा हुआ था पत्रकारों से? क्योंकि मदरसे तो साफ किताब है, आईने की तरह है मदरसा, कोई आओ कोई चला जाओ, सरकारें पहले भी आई आज भी आई, आएगी और चली जाएगी सरकार, वो तो साफ आईने की तरह है। जो आदमी अपनी जगह सही है बिल्कुल, वो क्यों किसी से डरेगा? उसने उस पत्रकार को बंधक बनाया, उसकी वीडियोज मैंने फिर इंडिया टीवी की बड़े चैनल, जो देश का बड़ा चैनल है इंडिया टीवी पर मैंने वो कवर देखी, मैं रात में देख रहा था, तो मैंने इंडिया टीवी पर जब वो पत्रकार को पकड़ते हुए खींचते हुए ऐसे देखा जैसे किसी एक मुलजिम आदमी को मार रहा हो कोई, उसकी कोई जातिगत दुश्मन है कि उससे हो, जब उसके साथ वो मार पिटाई कर रहा था तो मैं दंग रह गया, क्योंकि मैंने भी और मेरे कुछ लोग जो आस
लेकिन आपके साथ क्या हुआ मुबारिक, आपने क्यों मुकदमा दर्ज कराया? वो तो चलिए एक पत्रकार की टीम पर जो कुछ हुआ वो समझ में आ रहा है, लेकिन आपने अपने अपने को लेकर क्यों मुकदमा दर्ज?
मैंने मुकदमा इसलिए दर्ज कराया क्योंकि मैंने उससे चंदे के नाम पर, बच्चों की फीस के नाम पर हम लोगों ने उसकी इमदाद की थी मदरसे की, कि मदरसे में बच्चे पढ़ते हैं, क्योंकि मदरसे के पास कोई संसाधन सरकारी कोई इस तरह या कोई बच्चे इस तरह की नहीं होती कि पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये फीस उनकी बंदी रहती है। वो हम आप जैसे सामाजिक आदमी ही मिल करके मदरसों को चलाते हैं। तो ये लोगों ने क्या कर रखा है, जो सही मदरसा है, सही मदरसे तो चल रहे हैं, लेकिन उनके चक्कर में दस परसेंट लोगों ने ऐसे मदरसे खोल रखे हैं जो मदरसों के नाम पर चंदे करते हैं, रसीदें काटते हैं। देश में, कतर में और अमेरिका में, मतलब जो भी इस्लामिक स्टेट है, जैसे सऊदी अरब है, और अलग अलग स्टेटों में लोग, अलग अलग प्रदेशों में, अलग अलग देश में लोग जा कर के वहाँ से मोटा चंदा लाते हैं और बताते हैं कि भारत में हमारा उत्पीड़न हो रहा है, बच्चे परेशान हैं, उसके नाम पर ये मोटा वसूली करते हैं। तब मैंने पता लगा कि इसकी, इससे मैंने भी एक मैंने भी रसीद कटवाई थी और मेरे कुछ लोगों ने भी रसीद कटवाई थी। जैसे ही मैंने मुकदमा दर्ज कराया तब मैंने पता चला कि ये तो बिल्कुल चार सौ बीस आदमी है और मेरे से पैसा जो ले गया, जो मुझे ठगा, मैं अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा। और मैं माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी से ही अपील करूँगा कि ऐसे लोगों को जो सर्च अभियान चलाया था, ऐसे लोगों को उनमें सम्मिलित कर लिया जाए, इसकी जांच की जाए, कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ से ये पैसा लाता है।
दिल्ली में तो बहुत एफआईआर उसके खिलाफ दर्ज हैं, लेकिन अब यूपी में दर्ज हो गई। क्या आपको लग रहा है कि UP Police उसके खिलाफ एक्शन मोड में आएगी? क्या योगी सरकार एक्शन मोड में आएगी और उस पर कार्रवाई होगी जबरदस्त?
भाई बाबा जी का शासन है उत्तर प्रदेश में, माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी का शासन है, और मैं जो हिम्मत कर पाया हूँ उसके खिलाफ मुकदमा कराने की, वो सिर्फ इसलिए कर पाया हूँ क्योंकि बाबा जी का शासन उत्तर प्रदेश में, वो बहुत ताकतवर आदमी है। और मैं तो आपको धन्यवाद इसलिए दूंगा क्योंकि आपकी टीम ने भी की, नहीं तो वो सबको खरीद लेता है, बड़ा पैसों वाला आदमी है। और मुझे लगातार कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ से धमकियाँ दिलवा रहा है कि अब तेरा अंजाम बहुत बुरा होगा, तुम्हारे जैसे लोग नहीं देखेंगे हमने। मेरे खिलाफ बड़े बड़े लोगों ने मुकदमे कराए, मैंने सबका इंतजाम किया, लेकिन मैं नहीं डरूंगा क्योंकि बाबा जी के राज में मैं जी रहा हूँ। और Yogi Adityanath जी की जो पुलिस है, बाबा जी की जो पुलिस यूपी में है और Kairana की जो पुलिस है, मुझे इस पर पूरा भरोसा है कि इसको दिल्ली से खींच करके उत्तर प्रदेश की सलाखों के पीछे होगा। और जो इसने जनता का पैसा ठगा है, जो इसने लोगों से पैसा वसूल किया है उसका सबका हिसाब चुकता उत्तर प्रदेश में होगा।
Tufail Khan तो कहता है कि वो सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर बच्चों को पढ़ाता है, उनको शिक्षित करता है और इसीलिए लोग जलते हैं, इसलिए उसके खिलाफ इस तरह की कदम बढ़ाते हैं, एफआईआर दर्ज करते हैं। ये तो लगातार वो कहता रहा।
भाई सामाजिक संस्था और सामाजिक लोग बहुत सारे हैं, सबके खिलाफ कहाँ मुकदमे। आप एक काम करो, आप इसकी जांच कराओ। मैंने अभी जब जब पत्रकारों से बात की, कई सारे पत्रकारों ने मुझे इसकी एफआईआर कॉपी भी भेजी, इसकी मेरे पास अब पता चला मैंने तो कि इस तरह का आदमी और मेरे जैसा राष्ट्रवादी आदमी, ऐसे आदमी के टच में खुद अचंभित हूँ कि मेरे टच इससे कैसे हो गया, क्योंकि इसकी तो मानसिकता कट्टरवाद की मानसिकता है और कट्टरवादी <clears throat> मानसिकता का आदमी है और इसके पीछे कहीं ना कहीं बड़े आदमियों का किसी कांग्रेस के बताया गया कि कांग्रेस के कुछ बड़े आदमी हैं जिनके लिए काम पिछले कई सालों से करता रहा है और करोड़ों रुपए का, करोड़ों का, अरबों खरबों का चंदा ही लाता है मदरसे के नाम पर। मैंने अब इसके बारे में सही जानकारी ली तो मैंने पता चला कि इसने कम से कम कम से कम ऐसी कम से कम बीस एफ I R लोगों पर करा रखी। जो सामाजिक आदमी होगा क्या वो लोगों के खिलाफ एफ I R कराएगा? क्या उसने ठेका ले रखा लोगों के खिलाफ एफ I R कराने का तीन सौ छिहत्तर का? और पता नहीं कितने मुझे भी धमकियाँ दे रहा है कि तेरे खिलाफ भी अन्य मुकदमों में मैं दिल्ली में खींच लूँगा, ये कर लेंगे वो कर लेंगे। मुझे इस चीज़ से परवाह नहीं है क्योंकि मैं अपनी जगह सही हूँ। और ऐसे ऐसे इस तरह के लोगों के खिलाफ मैं जब तक जिंदा हूँ, जब तक मेरी सांस में सांस है, अल्लाह से मैं सिर्फ अल्लाह के सिवा मैं किसी से डरने वाला आदमी नहीं हूँ। मैं ऐसे लोगों के खिलाफ जब तक जिंदा हूँ जब तक लगा रहूँगा। वो मुझे धमकियाँ लाख दिल वाले, कई दिन से मैं परेशान हूँ, घर से बाहर निकल रहा हूँ तो मुझे अजीब अजीब टाइप के लोग मुझे मिल रहे हैं, यार तूने क्या कर दिया वो, जब से वो मुकदमा मैंने कराया, लोग मेरे ऊपर दबाव बना रहे हैं इस तरीके से, मैं डरा हुआ हूँ। लेकिन कट्टरवाद के खिलाफ मैं हमेशा लड़ूंगा और लड़ता रहूँगा। और मुझे माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी से पूरा भरोसा है कि पहला पहला मुकदमा शायद ये दर्ज हुआ, अब अब पता चलेगा, इसी से लाइन शायद मिलेगी, इसी से रास्ता कोई मिलेगा कि कितने ऐसे मदरसे इसने इसके अलावा भी खोल रखे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी से मुझे ऐसी अपील है कि इसको उत्तर प्रदेश में इसको खींच करके लेके जाएंगे और सलाखों के पीछे होगा। और जो जनता का पैसा इसने ठगा है और जो इसने लोगों से पैसे ले, और सुनो, शामली, सहारनपुर, मेरठ, बिजनौर, जो लोग मुझे सोशल मीडिया से जानते हो मुझे फ़ोन कर रहे हैं कि यार इसने तो हमारे से भी पैसे ले रखा है। जब मैंने मुकदमा दर्ज कराया, जब वो न्यूज़पेपर में आया तो लोग मुझे फ़ोन कर रहे हैं कि हम भी इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं और करेंगे और हमारा साथ। मैंने कहा आप कट्टरवाद के खिलाफ काम करो, माननीय मुख्यमंत्री जी का शासन है, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल भी।
तो ये मुबारिक हसन जो साफ तौर पर कह रहे हैं कि उसने इनसे पैसे लिए चंदे के रूप में, और अब इन्हें समझ में आया टीवी वीडियो में देखकर, लगातार सोशल मीडिया पर जब उसकी खबरें पोस्ट हुई, वायरल हुई, तब इन्हें समझ में आया कि इनसे भी रसीदें कटाई है मदरसे के नाम पर, और अब इन्हें समझ आ रहा है कि उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। देखना होगा आखिरकार आगे क्या कुछ होगा। लगातार Headlines India पल पल की अपडेट आपको देता रहेगा। जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।